दोस्तों जैसा कि आपको पता है रीट में जो SST का सेलेबर से उसमें एक नया टोपिक जुड़ा है वो टोपिक जुड़ा है बीमा और बेंक के प्रकार उब्भोकता और सेकारिता जागरुकता ठीक है ना ये जो टोपिक जुड़ा है इसके लिए मुझे काफी जनों ने कहा मेरे friends वगेरा ने भी कहा मेरे students ने भी कहा कि सरी topic आप हमारा करा दीजिए तो इस topic के में 3-4 वीडियो बनाने वाला हूँ daily आपको आज से ही मिलेंगे ये 3-4 वीडियो उन 3-4 वीडियो में ये topic आपका complete होगा और उसके लिए आपको कुछ भी नहीं देखना पड़ेगा आप ये देख लेंगे 4 वीडियो ये 3 वीडियो जो भी होगे तो आपका जो ये topic ही ये पूरा complete हो जाएगा ठीक है ना और इस topic से कम से कम 3 question और ज़्यादा से ज़्यादा 5 question ये आप मानके चलिए क्योंकि commerce वालों जुड़े तो commerce वालों को परखने के लिए वो कम से कम 3 question ज़रूर देगा यहाँ पर इस चीज का ध्यार रगना तो topic जो है उसी topic के according ही चले है हम आज हमारा सबसे easy topic और सबसे अच्छा topic हो रहा है बीमा क्या होता है और बीमा के प्रकार जो है वो क्या होते है ठीके न वो चीज हम देखेंगे इसके बाद वाले में हम देखेंगे बेंक क्या होते है और बेंक के प्रकार ठीके ना उसके बाद हम देखेंगे भारती रीजवर बेंक ठीके ना तो इस तरीके से हम टोपिक बाई टोपिक चलेंगे वो पूरे टोपिक को पूरा जो हमारे ये टोपिक है बीमा बेंक के प्रक इस ही कि तरीके से आपको ध्यान होगा ऑर इसी तरीके से आपको लेर्ण होगा अच्छे से क्या है कि से a लोगों की हानियों को अधिक लोगों द्वारा बांटने समיצ को कुछ लोगों की हानի हानी हो रहे ये कुछ लोगों को लेकिन उसले सारे लोग मिलके बांट रहा है। अगर हम 111 रुपा एकटा करें अगर हम भारत की पूरी जंता से 111 रुपे भी अगर हम लें तो 121 करोड, 130 करोड की जो हमारी population है उससे हमारे पास कितना पेशा हो जाएगा 121 करोड, 129 करोड यानि जादा से लिया तो क्या हुआ? जादा फरक नहीं पड़ा, यानि कुछ लोगों की हानियों को अधिक लोगों द्वारा बांट लेते हैं, अब आगे समझना इससे होता क्या है? कुछ लोगों की हानियों को अधिक लोगों द्वारा बांट लेने से होगा क्या ये चीज देगना जोकिम द्वारा हुई हानी का प्रभाव जो है वो कम हो जाता है समझे इस चीज को यानि जो भी जोकिम किसी बंदे पर आया है तो वो किसी एक को नहीं उठाना पड़ेगा है ना वो जो B Ma company है वो उठाएगी लेकिन B Ma company को भी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी क्यों कि उसके पास हर जगे से एक तरीके से premium जो है वो आ रहा है अभी premium क्या होता है ये अभी अपना के चर चार करने वाले है ठीक है ना तो उसको भी ज्यादा उससे इफेक्ट नहीं पड़ेगा तो क्या हुआ जोकिम द्वारा हुई हानी का जो प्रवाव है वो कम हो गया हो गया ना कम है ना एक तो बंदे के उपर कुछ अगर जोकिम आ जाए वो अकेला सेहन करें तो बहुत दिक्कत आएगी उसको ठीक है ना काफी किसी को अगर दे भी देगी तो उसको ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा और जिन लोगों से वह ले रही है उनको तो पता भी नहीं पड़ेगा समझ गई इस चीज को चलो बीमा क्या हो गया हो गया यह आप समझ गया अब बीमे में तीन चीज आपको समझना वह जरूर क्रत बीमाक्रत जो क्या पड़ता है उसको प्रीमियम देना पड़ता है यह प्रीमियम मंतली भी हो सकता है यह प्रीमियम क्वाट्रली यानि तीन महीने का भी हो सकता है ये premium 6 माही का भी हो सकता है ये premium एक साल का भी हो सकता है जैसा बीमा होगा उस type से premium decide हो जाता है वो premium उसको continue देना पड़ता है जब भी उसके कोई जोकिम आता है तो एक साथ उसकी वहाँ पर क्या हो जाती है मदद हो जाती है तो वो जो premium है वो उसको दुखता नहीं है ठीके ना तो premium उसको देना पड़ता है बीमा करता कोई भी company होती है जो बीमा करती है और बीमा करत जो बीमा करवाता है ये तो ओगे बीमा होता क्या है बीमा का अर्थ मेरे ख्याल से आपको अच्छे समझ में आ गया होगा नहीं आया हो तो एक बार screenshot लेके इसको एक बार देख लिए आप समझ जाओगे टिके ना वह के दूसरा देखते हैं आप इसके प्रकार टाइप ओफ बीमा के प्रकार कौन-कौन से होते इंसुरेंस के जो प्रकार है टाइप से वह कौन-कौन से होते तो यहाँ पर हम देखते है सबसे पहली चीज आती है जीवन बीमा जिसको हम बोलते है life insurance क्या बोलते है life insurance एक ना जीवन बीमा से बाध है जीवन बीमा यानि यि यह हमारी जिन्दगी से जुडावा है यह कब मिलता है कैसे मिलता है इसमें क्या होता है देखिए बीमाकर्त वेक्ति की मित्यू होने पर जिस भी बंदे ने बीमा करा रखा है ना वो जब भी मर जाएगा उसकी मित्यू हो जाएगी ठीके ना उस पर मिलता है अब आप कहो के उस पर मिलता है तो उसका क्या फाइदा उसका फाइदा नहीं है तो यही चाहेगा ना यार कि उसकी मित्ति हो जाए तो उसके बाद किसका फायदा हो उसकी फेमिली के का फायदा हो है ना उसको बेनिफिट मिले फेमिली में उसकी वाइफ हो सकती है उसके बच्चे हो सकते हो उसके भाई हो सकते है उसकी बेहन हो सकती है उसके माबाप हो सकते किसी को भी वो नामित कर सकता है नोमिनी कर सकता है ठीक है ना तो उस बंदे को क्या होगा ये जब मर जाएगा तो उस बंदे को क्या होगा एक निश्चित रासी का उसने कितने का भीमा करा रखा है उस हिसाब से एक निश्चित रासी का जो भुकताने वो हो जाएगा ठीक है इसमें भी उसको एक निश्चित प्रीमियम देना पड़ता है वो मंतली या क्वाटली बीमे की प्रीमियम भड़ता है तब ही जाके वो जब मरेगा तो उनको भुगतान मिलेगा तो क्या होगा आगे ज़्यादा दिक्कते नहीं आएगी मालो का परिवार में कोई इस्तती इत पड़ गए कोई आपका जटिल ओप्रेशन हो गया कुछ भी सल्ली चिकित सा कुछ भी आपको करवाने की ज़रुद पड़ गई तो वहां पर जो आपके एक लाग दो लाग भाई लाग तीन लाग चाल लाग जो पेसे लगते हैं वो फिर एक साथ उस समय देना बहुत ही प पर न. बहुत सारे घ्रचे जो हैं वह कंपनी उठाती वह पर आपको सब डिटेल दी जाती है जब आप लिघ्चित सा उपचार के खर्चों की पूर्थी यह वह इसमें ऊती है इसमें भी एक दिश्चित प्रीमियंग देना पड़ता है बस दिककत वहाहीं आता है कि बंद यात्रा बीमा यह बहुत कम लोग कराते यात्रा बीमा लेकिन जो कराते हैं वह उनके लिए अच्छी बात है इसमें क्या होता है कभी कोई वित्ती जूक या फिर यात्रा के दोरान आप बिमार पड़ गए ठीक है न या कोई भी अन्यहनी हो गई आपको तो वहाँ पर यह काम तो वहां पर आपके साथ अगर कोई वित्ती चूख हो जाती है कोई भी आपका पेशा इधर उदर हो जाता है कोई भी चिकित्सा की जरुत पड़ती है आपको या कोई भी अन्यहानी होती है तो वहां पर आपका खर्चा कौन पूरा करता है यात्रा भीमा इसका भी एक निक् प्राकतिक आपदा आगई कोई चोरी हो गई तो उस समय आपकी जो बीमा कमपनी है जिससे भी आपने बीमा करा रखा है वह आपको वहाँ पर साहिता करती है जो भी उसके उसमें लिखा हुआ है उस हिसाब से ठीके ना नेश्ट आता है मोटर वीमा मोटर वीमा यह आपने कराया होगा इंसोरेंस गाड़ी का है ना बाइक हो इसकुटी हो बड़ी गाड़ी हो फोर वीलर हो ट्रक हो बस हो सभी का जो वीमा है वो इंसोरेंस जो है वो होता है ठीके ना यह कप काम आता है आपकी गाड़ी से कोई द भीमे के रोप में जो भीमा अगर आपने कराया होता है तो उसके रोप में आपको हर जाना वहाँ पर देती है ठीक है ना तो यह कुछ भीमे होते हैं 1st 2nd 3rd 4th और 5th ठीक है ना यह 5 भीमे के मुख्य प्रकार होते हैं और यही प्रकार आपको याद करने इस से बाहर कहीं से नहीं आएगा यह आपको ध्यान रखना है ठीके ना दृमा और विमा के प्रकार बस यही आपके सेेलेवस में दे रहाये नेक्स्ट में हम पढ़ेंगे बेंक और बेंक के प्रकार और भारती रिजर बेंक ठीके न तो मेरे ख्याल से एक और दो वीडियो और हमें जरुत पढ़ेगी और वहां पर आपका ये जो कोमर्स वाला जो टोपिक आया एसेस्टी में वो आपका कंप्लीट हो जाएगा